बहुत बहुत स्वागत है आपका पेंट करो चैनल में देखिए आज हम आपको बताएंगे कि इस एक्टीरियर पेंट कैसे करना है और आपको बताएंगे कि इस एक्टीरियर पेंट में कितना पानी मिलाते हैं एक से दो कोट के बीच में कितना अंतर होना चाहिए एक कौन से क आता है कितनी इसकी वारंटी होती है तो चलिए दोस्तों देखिए इसका जो कलर कोड है आप देख रहे हैं 8049 है अब इसका मैटेरियल अपन तैयार करते हैं तो चलिए किस तरीके से अपन 20 लीटर की वाल्टी को खोलेंगे इस तरीके से 8 इंच की जो पत्ती है देखिए ऐसा ग्रिफ में असा के और अपन इसको काट देंगे यह बहुत ही आसान सा तरीका है वाल्टी को खोलने का यह वाल्टी को खोलते हुए देखिए यह ग्रिफ कट गई है इसको अपन इस तरीके से निकाल देंगे यह ग्रिफ काट के अपन में अलग निकाल दी इस तरीके से अब इसका अपन मैटेरियल तयार करेंगे किस तरीके से करना है देखिए ये 20 लीटर मैटेरियल है अपना देखिए 12-13 लीटर पानी अपने इसमें मिलाएंगे ये अपने 12-13 लीटर पानी लिया है तो देखिए अपन इसमें मिक्स कर देंगे ये मैटेरियल का मिक्स करा हो गया है अपने एक से दूसरी वाल्टी में मेटेरियल को पलट देंगे तो यह इस एक्टिरियर पेंट है और इससे उपर जाएंगे तो एक्टेरियरो अल्टिमा अल्टिमा प्रोड़क्त देखिए इस तरीके से अपने इसको मिक्स कर लेंगे, देखिए, लगबग अपन ने मेटेरियल ओपर करीके से मिक्स कर लिया है, और ये आपको मार्केट में किसी भी कलर में उपलब दो हो जाए गाई, ये मेटेरियल अब यूज करने के लिए अपना तयार है, अब चलिए आपको बताएंगे कि इसको GX19 spray machine में कैसे अपन इसको यूज करेंगे, देखिए ये हमारी ग्रेको कमपनी की GX19 मसीन है, ये एशियन पेंट की मसीन है, इसप्रेट देखिए, ये मशीन है, छान के इसमें मेटेरियल दालेंगे, शननी है, इसको अपन इस तरीके से लगा जाएंगे, अब अब आन इसमें डालेंगे यह डालते हुए चानने का विशेश ध्यान रखें क्योंकि इससे आपकी मसीन को नुक्सान हो सकता है अब दीरे दीरे प्रेसर बखाएंगे यह अब अब आपने चालू कर दिया है देखिए यह टिप गाड है इसको अपन कस देंगे इस तरीके से अब इस तरीके से इसको सामने करेंगे यह इस तरीके से जी वाला इससा अपने सामने किया देखिए यह यह देखिए बैठ गई इसको ऐसे गुमा देंगे तो यह करने के मोड में आ गया देखिए अपनी मसीन चालू हो और अब पेंट करने के लिए तही आ रहा है चलिए इस तरीके से पेंट करके होगे देख रहे हैं आप देखिए यह ग्रेको कंपनी की मसीन है अपनी इससे भाई हो अपन को बहुत सारा फायदा मिला है अभी आप सीडी पे जाते बाल टी भी ले जाते ब्रस भी ले जाते रॉलर भी ले जाते अब अपन को खाली एक सारा अरण सा पाइट लेके जाना है उपर देकि यह तरीके से अपन करते हुए देख रहे हैं आपको देखिए अपनी लगबग 25 से 30 फिट की हाइड है देखिए आप देख रहे हैं यह सीडी से वर भाईयो मैं एक चीज और बता दूं आपको किसमें एक लीटर में जो किसकी पॉंटिटी जो आती है एक लीटर में कुछ लोग मेरे से कमेंस करके पूछ रहे थे कि सर एक लीटर इस मैं बताईए कितने स्क्वार फिट एरिया होता है तो मैं आपको बता दूं कि एक लीटर में final दो कोट एरिया 50-60 square feet आपका complete कर सकते हैं यह इसकी तीन साल की warranty होती है जी यह अगर तीन साल में तीन साल के पहले अगर आपका paint खराब हो जाता है तो आप इसकी complaint a-sian paint में आप कर सकते हैं लेकिन paint company के रूल के हिसाब से होना चाहिए तो देखिए यह हमने जो वर्क किया है तो पहले हमने वाई हो इस पर exterior primer डाला है देखिए यह दिख रहा होगा आपको white color का सारे में हमने exterior primer किया था exterior primer करने के बाद अब इस exterior paint कर रहा है देखिए यह first coat चल रहा है और इसको first coat होने के बाद 4 से 6 गंटे के लिए हम इसको छोड़ देंगे फिर उसके बाद हम second coat करेंगे यह first coat होते हुए देख रहे हैं आप तो इसमें मैंने बताया आपको के एक लीटर में आपको सारे 600 से 700 ml पानी ही डालना है तो एक 20 filter की वाल्टी में 13 से 14 लीटर के आसपास आप पानी मिला सकते हैं इस तरीके से सीडी को आगे बढ़ा आते हुए देखिए यह अपना एस एक्टिरियर पेंट करते हुए देख रहे हैं इस तरीके से इस एक्टिर पेंट ग्रैको कमपनी की अपनी मशीन है उससे अपन पेंट करते हुए देख रहे हैं देखिए तो बताइए मुझे कमेंट्स में कैसी लगी आपको यह वीडियो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा लाइक करनें और हमारे चैनल को आपने अभी तक सस्क्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करनें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में जब तक के लिए नमस्कार धन्नवाद